यूर एक्सलेंसी यूहब दफ्लॉर फ्रेंट्स आज मैं आपके बीच उस भूमी का प्रतिनिदित्व कर रहा हूं जिस भूमी ने हजारों वर्ष पहले ये मंत्र दिया था समगच्छ द्वम समद्वत्वम समव मानसी जानताम आज एक कीशवी सदी में ये मंत्र और ज्यादा महत्वण हो गया है प्रासंगिक हो गया है समगच्छ द्वम यानि सभी साथ मिलकर चले समबद्वम यानि सभी मिल जुलकर आपस में समवाद करे और समव मनानसी जानताम यानि सभी के मन भी आपस में मिले रहें फ्रेंट्स जब मैं पहली बाद ट्राइमेट समीक में पैरिस आया था तो मेरा ये इरादा नहीं था कि दुनिया में हो रहे अनेक वाइदों में एक वाइदा अपना भी जोड़ दो मैं पूरी मानवता के लिए एक चिंता के साथ आया था मैं उस संस्कृती के प्रतिनिदी के रूप में आया था जिसने सर्वे भवन्तु सुगी नह अर्थात सभी सुगी रहे का संदेश दिया है और इसलिए मेरे लिए पेरिस में हुआ आयोजन एक समीट नहीं सेंटिमेंट था एक कमिटमेंट था और भारत वो वाइदे विश्व से नहीं कर रहा था बलकि वो वाइदे सवा सो करोड भारत वासी अपने आप से कर रहे थे और मुझे खुसी है कि भारत जैसा विकास चिल देश जो करोडों लोगों को गरिबी से बहार निकालने में जुटा है जो करोडों लोगों की ईज अब लिविंग को रात दिन काम कर रहा है आज विश्व की आबादिका 17 परसंट होने के बावजूद जिसकी एमिशन्स में रिस्पोंसिमिलिटी सिर्फ 5 परसंट रही है उस भारत ने अपना कर्तब या पूरा करके दिखाने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी है आज पुरा विश्व मानता है कि भारत एक मात्र बड़ी अर्थे बवस्ता है जिसने पैरिस कमिट्मेंट पर लेटर एंड स्पिरिट में डिलिवर किया है हम संकल पवद्ध होकर हर संभव एफ़र्स कर रहे हैं परिश्रम कर रहे हैं और परिणाम लाकर दिखा रहे हैं प्रेंट्स आज जब मैं आपके बीच आया हूँ तो भारत के ट्रैक रिकॉर्ड को भी लेकर के आया मेरी बाते सिर्फ शब्द नहीं है ये भावी पीडी के उजवल भविश्य का जैगोश है आज भारत इंस्टॉल रिन्यूबल एनर्जी केपसिटी में विश्व में चोथे नंबर पर है बीते साथ वर्षों में भारत की नौन फोसिल फ्यूल एनर्जी में 25 परसंट से ज़्यादा की बृत्धी हुई है और अब ये हमारे एनर्जी मिस्ट का 40 परसंट पहुँच गया है फ्रेंट विश्व की पूरी आबादी से भी अधीक यात्री भारतियर रेल से हर वर्ष यात्रा करते हैं इस विशाल रेल्वे सिस्टिम ने अपने आपको 2030 तक नेट जीरो बनाने का लक्ष रखा है अकेली इस पहल से सालाना 60 मिलियन टन एमिशन की कमी होगी इसी प्रकार हमारे विशाल LED बल्प अभियान से सालाना 40 मिलियन टन एमिशन कम हो रहा है आज भारत द्रड़ इच्छा सकते के साथ ऐसे कई सारे इनिशेटिवस पर तेजी से काम कर रहा है इसके साथ ही भारत ने अंतराष्ट्य स्तर पर दुनिया का सहयोग करने के लिए इंस्टिटिशनल सल्यूशन भी दिये है सोलर पावर में एक क्रांतिकारी कदम के रूप में हमने इंटरनेशनल सोलर अलाइंस की पहल की क्लाइमेट एडप्शन के लिए हमने कोईलिशन पर डिजास्टर रेजिलियन इंफ्रसेक्टर का निर्मान किया है ये करोडों जिन्दिगियों को बचाने के लिए एक सम्वेदन सील और महत्वपूर्ण पहल है प्रेंट्स मैं एक और महत्वपूर्ण विशह है पर आप सभी का ध्यान केंदित करना चाहता हूं आज विश्व मान रहा है कि क्लाइमेट चेंज में लाइफ स्टाइल की एक बहुत बड़ी भूमिका है मैं आज आपके सामने एक वन वर्ड वन वर्ड मूमेंट का प्रस्ताव रखता हूं वन वर्ड एक शब्द क्लाइमेट के संदर में वन वर्ड एक विश्व का मूल आधार बन सकता है अधिश्चान बन सकता है यह यह शब्द है life ल-i-f-e यानि lifestyle for environment आज जरूरत है कि हम सभी लोग एक साथ आकर collective participation के साथ lifestyle for environment यानि life को एक अभ्यान की तरह आगे बढ़ाएं यह environmental conscious lifestyle का एक mass moment बन सकता है आज आवशकता है mindless और destructive consumption के बजाए mindful और deliberate utilization की यह movement एक साथ मिलकर ऐसे लक्ष तैक कर सकता है जो divert area जैसे fishing, agriculture, wellness, dietary choices, housing, packaging, hospitality, tourism, clothing, fashion, water management और energy जैसे अनेक्स सेक्टर में एक क्रांती कारी बढ़ाव ला सकता है यह ऐसे विशह है जहां हम मैंसे प्रतेक को हर रोज conscious choice करनी होगी पूरी दुनिया में करोडों और वो लोगों के हर रोज की यह choices climate change के खिलाब लडाई को हर दिन billion steps आगे ले जाएगी और मैं इस आर्थिक आधार पर बैग्यानिक आधार पर बीती शतादी के अनुभवों के आधार पर हर कसोटी पर खड़ा उतरने का moment बानता हूँ स्वाथ से समस्ति का यही रास्ता है अहम से वयम के कल्यार का यही रास्ता है फ्रेंट कलाइमेट चेंज पर इस वैच्विक मंधन के बीच मैं भारत की और से इस चुनावती से निपटने के लिए पांच अमरित तत्वा रखना चाहता हूँ पंचा मरत की सोगात देना चाहता हूँ पहला भारत 2030 तक अपनी नौन फोसिल एनरजी केपेसिटी को 500 गीगावर्ट तक पहुंचाएगा दूसरा भारत 2030 तक अपनी 50% एनरजी रिक्वार्मेंट रिन्यूबल एनरजी से पूरी करेगा तीसरा भारत अपसे लगकर 2030 तक के कूल प्रोजेक्टेड कार्मन एमिशन में एक बिलियन टन की कमी करेगा चौथा 2030 तक भारत अपनी अर्थे ववस्ता की कार्मन इंटेंसिटी को 45% से भी कम करेगा और पांचवा वर्ष्ट 2070 तक भारत नेट जीरो का लख्ष हासिल करेगा ये पंचामरत क्लाइमेट एक्षन में भारत का एक अबुत्पुर्व योगदान होंगे फ्रेंड्स ये सच्चाई हम सभी जानते हैं कि क्लाइमेट फाइनांस को लेकर आज तक किये गए वाईदे खोखले ही साबित हुए है जब हम सभी क्लाइमेट एक्षन पर अपने एंबिशन बढ़ा रहे हैं तब क्लाइमेट फाइनांस पर विश्व के एंबिशन वहीं नहीं रह सकते हैं जो पैरिस एग्रिमेंट के समय थे आज जब भारत ने एक नए कमिट्मेंट और एक नई उर्जा के साथ आगे बढ़ने का संक्र पर लिया है तो ऐसे समय में क्लाइमेट फाइनांस और लो कोस्ट क्लाइमेट टेक्नोलोजी का ट्रांसपर और महत्वपुन हो जाता है भारत की अपेक्षा है कि विक्सित देश जल्द से जल्द वन ट्रिलियन डॉलर का क्लाइमेट फाइनांस उपलब्द कराएं आज आवशकता है कि जैसे हम climate mitigation में हुई प्रगती को ट्रैक करते हैं वैसे ही हम climate finance को भी ट्रैक करें उचीत नियाय तो ये होगा कि जो देख climate finance पर किये अपने वादों पर खरे नहीं उतरे उन पर दबाव बढ़े फ्रैंक्स आज भारत climate के विशे पर बहुती साहस और बड़ी महत्वक आख्शा के साथ आगे बढ़ रहा है भारत अन्य सभी विकाद सिल देशों की पीड़ा भी समझता है उन्हें साजा करता है और उनकी अपिक्षाओं की अभीव्यक्ति भी निरंतर करता रहेगा कई विकाद सिल देशों के लिए क्लाइमेट चेंज उनके अस्तित्व पर मंडरा रहा है एक बड़ा संकट है हमें दुनिया को बचाने के लिए आज बड़े कठम उठाने ही होंगे यही समय की मांग है और यही इस फोरम की प्रासंग जिक्ता भी सिद्ध करेगा मुझे विश्वात है कि ग्लाजगों में लिये गए निर्णाय हमारी भावी पीडियों का भविशे बचाएंगे और सुरक्षित और सम्रद्ध जीवन का उभार देंगे अधिक जी मैंने समय अधिक लिया आपसे मैं छबा चाहता हूँ लेकिन विकांचिल देशों की आवाज उठाना ये मैं अपना करता में मानता हूँ इसलिए मैंने उस पर भी भल दिया है मैं फिर एक बार आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ